देखिए, जब हम नाक से सांस लेते हैं और ये एयर जब हमारे फेफड़े में जाती है, फेफड़ों से हमारे इन छोटे-छोटे अंगूर जैसे दिखने वाले एल्वियोलाई के अंदर, तो एल्वियोलाई के अंदर जो एयर आती है उस एयर में ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर लगभग 104 एम एम एच जी होता है और इन्हीं एल्वियोलाई से ब्लड कैपिलरी जुड़ी रहती है, जिन ब्लड कैपिलरीज के अंदर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर लगभग 40 एम एम एच जी होता है। आपको साफ-साफ ये बात पता चल रहा होगा कि जो ब्लड कैपिलरीज जुड़ी रहती हैं एल्वियोलाई से, उसमें ऑक्सीजन का प्रेशर कम है। और आपको ये बात तो पता ही होगा कि एयर का मूवमेंट हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर होता है। तो चूंकि इस ब्लड कैपिलरीज में ऑक्सीजन का ब्लड कंसंट्रेशन कम है, ऑक्सीजन का प्रेशर कम है, इसीलिए एल्वियोलाई से ऑक्सीजन ब्लड में डिफ्यूज हो जाएगा, यानी अब ऑक्सीजन ब्लड में जाकर घुल जाएगा। और जैसे ही ऑक्सीजन ब्लड में आया, उसमें से लगभग 1 से 3% ऑक्सीजन तो हमारे ब्लड के प्लाज्मा में ही घुल जाता है। ब्लड का प्लाज्मा मतलब जिसमें ब्लड के कई सारे महत्वपूर्ण प्रोटीन पाए जाते हैं और लगभग संतानवे से निन्यानवे प्रतिशत ऑक्सीजन हमारे ब्लड में ही पाए जाने वाले रेड ब्लड सेल्स में जाकर बाइंड हो जाते हैं। देखिए कैसे, रेड ब्लड सेल की संरचना कुछ इस तरीके से होती है जिसमें पॉलीपेप्टाइड के चार चेन्स आपस में जुड़े रहते हैं। पॉलीपेप्टाइड का मतलब प्रोटीन ही है और इन चेन्स के बीच में होता है हीम, मतलब आयरन कंटेंट, जो कि आयरन से मिलकर बना हुआ होता है। और जैसा कि आप इसका नाम पढ़ रहे हैं हीमोग्लोबिन, इसमें हीम का मतलब आयरन से ही है और ग्लोबिन एक प्रोटीन है। इसकी संरचना ध्यान से देखिए तो चार पॉलीपेप्टाइड चेन जो कि एक प्रोटीन है, इनमें से हर एक पॉलीपेप्टाइड चेन के बीच में हीम का एक एटम है जहां से ऑक्सीजन बाइंड होता है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि एक रेड ब्लड सेल में कुल चार हीम के अणु होते हैं, इसीलिए एक रेड ब्लड सेल में कुल चार ऑक्सीजन के अणु बाइंड हो सकते हैं। देखिए, जैसे ही ऑक्सीजन बाइंड होता है रेड ब्लड सेल में मौजूद हीमोग्लोबिन के साथ, ये हृदय में पहुंचने के बाद पूरे शरीर भर में फैल जाता है और पूरे शरीर भर में फैलने के साथ ही ये हर उन टिश्यू और सेल के पास पहुंच जाता है जहां पर ऑक्सीजन की जरूरत होती है। टिश्यू और ऑर्गन के पास पहुंचने के बाद ये ऑक्सीजन रिच ब्लड दरअसल जिस ब्लड कैपिलरी में रहता है वहां पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर पंचानवे एम एम एच जी तक हो जाता है और जिस टिश्यू पर ऑक्सीजन पहुंचाना रहता है वहां पर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर 20 एम एम एच जी तक ही रह जाता है, यानी O2 का प्रेशर बहुत कम हो जाता है टिश्यू लेवल पर, इसीलिए वहां पर लो ऑक्सीजन प्रेशर होता है। यही वजह है कि ब्लड कैपिलरी से ऑक्सीजन डिफ्यूज होकर टिश्यू में चला जाता है, जहां पर सेल में पहुंचने के बाद ऑक्सीजन ग्लूकोज का ऑक्सीडाइजेशन कराता है और ग्लूकोज के ऑक्सीडाइजेशन से कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर बाय प्रोडक्ट के रूप में निकलते हैं, जो कि एक वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं। वेस्ट प्रोडक्ट के रूप में जो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, उसकी वजह से टिश्यू में अब कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर अट्ठावन एम एम एच जी तक पहुंच जाता है। वही ब्लड कैपिलरी जो ऑक्सीजन प्रोवाइड करा रही थी, वहां पर सी ओ टू का पार्शियल प्रेशर 40 एम एम एच जी ही रहता है, यानी वहां पर सी ओ टू का प्रेशर कम रहता है, जिसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड डिफ्यूज होकर ब्लड कैपिलरी में चला जाता है, जिसमें से कुछ carbon dioxide red blood cell के साथ ही मिलकर कार्बोनिक एसिड बना लेता है और कुछ बाइकार्बोनेट में बदल जाता है। कुछ कार्बन डाइऑक्साइड प्लाज्मा के साथ मिलकर कार्बोनिक एसिड और बाइकार्बोनेट में बदलकर फेफड़ों तक पहुंचते हैं, जहां पर पहुंचने के बाद दोबारा से ये कार्बन डाइऑक्साइड में बदलकर हमारे नाक के जरिए शरीर से बाहर निकल जाते हैं, क्योंकि तब फेफड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होता है एज कंपेयर टू हमारे सराउंडिंग के कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेशर के। इस तरीके से ऑक्सीजन हमारे सेल पर पहुंचता है और उन सेल्स से बने जो कार्बन डाइऑक्साइड है, जो वेस्ट प्रोडक्ट बन रहे हैं, वो हमारे नाक के जरिए शरीर से बाहर निकल जाते हैं और हमारा शरीर हमेशा हेल्दी बना रहता है, सुचारू रूप से चलता रहता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करना।